नमस्कार, मैं doctor G K Chandrol, assistant professor of botany, Kalyan PG college, Bhilai Nagar. मेरा टॉपिक है Raunkiaers Life Form. सामान्यतः किसी भी कम्युनिटी में लाइफ फॉर्म्स पौधों के टेक्सोनॉमिकली अलग-अलग ग्रुप में पाए जाने वाले जो प्लांट्स होते हैं या एनिमल्स होते हैं, उनको हम लाइफ फॉर्म्स के रूप में रिप्रेजेंट करते हैं। प्लांट कम्युनिटी के केस में डिफरेंट काइंड ऑफ प्लांट्स अलग-अलग एडेप्टेशन या मॉडिफिकेशन शो करते हैं जो अलग-अलग लाइफ फॉर्म को शो करता है। सबसे पहले कम्युनिटी की बात करते हैं। A group of several species, either plant or animal, living together with mutual adjustment in a given environment is known as community. जब बहुत सारे स्पीसीज, फिर चाहे वो प्लांट हो या एनिमल, एक साथ साम्यावस्था के साथ किसी भी एक निश्चित एनवायरनमेंट में रहते हैं, तब उसे हम कम्युनिटी कहते हैं। यदि ये प्लांट से संबंधित है तब वो प्लांट कम्युनिटी कहलाएगा, और अगर एनिमल से संबंधित है तो animal community. A community can be defined as it is a natural assemblage of population of living organism in a prescribed area और habitat. The taxa, uh, community has a high degree of complexity since the individual organism may function in different ways. जैसे कि किसी भी कम्युनिटी में जो इंडिविजुअल्स होते हैं, जो स्पीसीज होती हैं, सब अलग-अलग एज ग्रुप को बिलोंग करती हैं, अलग-अलग कैटेगरी को बिलोंग करती हैं, टेक्सोनॉमिकली ये डिफरेंट होती हैं, तो नेचुरली सबके वे ऑफ वर्किंग अलग होती है। इसके कारण से इनमें कॉम्प्लेक्सिटी या जटिलता ज़्यादा पाई जाती है। Major communities are relatively independent while minor communities dependent on adjacent communities. जो मेजर या लार्जर कम्युनिटीज़ होती हैं वो रिलेटिवली इंडिपेंडेंट होती हैं, जबकि माइनर या स्मॉल कम्युनिटीज़ जो हैं अपने एडजेसेंट कम्युनिटी पर निर्भर करती हैं। हर कम्युनिटी के कुछ कैरेक्टरिस्टिक या पेक्यूलियर फीचर्स होते हैं, जैसे स्पीसीज डाइवर्सिटी का होना। हर community species point of view से रिच होती है। Different growth form and structure का पाया जाना, डोमिनेंस, हर कम्युनिटी में सर्टेन स्पीसीज जो है वो प्रभावी रूप से पाई जाती हैं, जिन्हें हम डोमिनेंट स्पीसीज कहते हैं, और यही डोमिनेंट स्पीसीज जो है उस कम्युनिटी के एनर्जी फ्लो को कंट्रोल भी करती हैं।
सक्सेशन हर कम्युनिटी की एक डेवलपमेंटल या इवोल्यूशनरी हिस्ट्री होती है जो सक्सेशन को रिप्रेजेंट करती है। ट्रॉफिक स्ट्रक्चर की यदि हम बात करें तो हर कम्युनिटी में डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑर्गेनिजम्स और प्लांट्स पाए जाते हैं जो ऑटोट्रॉफ और हेटरोट्रॉफ हो सकते हैं, जिनके कारण से ग्रेजिंग और डिट्राइटस फूड चेन का फॉर्मेशन होता है। इंटरडिपेंडेंस की यदि हम बात करें तो एक ही कम्युनिटी में पाए जाने वाले डिफरेंट टेक्सा और प्लांट और एनिमल एक दूसरे पर डिपेंड करते हैं। ये डिपेंडेंसी अलग-अलग हो सकती है उनकी रिक्वायरमेंट के अनुसार। ये स्पेस के लिए भी हो सकता है, फूड के लिए भी हो सकता है, सर्वाइवल के लिए भी हो सकता है। इसके अलावा कम्युनिटी के कैरेक्टर्स की यदि हम बात करें तो ब्रॉडली दो कैरेक्टर्स की कैटेगरीज इनमें पाई जाती है, एक एनालिटिक और दूसरा सिंथेटिक कैरेक्टर। एनालिटिक कैरेक्टर को फर्दर फिर दो टाइप में डिवाइड किया गया है, quantitative and qualitative. Life forms one of the qualitative characters के अंतर्गत आता है। अब लाइफ फॉर्म की हम बात करते हैं। The sum of adaptation of plant to climate known as life form. किसी भी प्लांट में जितने भी एडेप्टेशन पाए जाते हैं उस पर्टिकुलर एनवायरनमेंट जहां पर वो रह रहा है उसके रिस्पेक्ट में, तो वो एक लाइफ फॉर्म को जन्म देता है। On the basis of position of penetrating bud and their degree of protection, Raunkiaer divided life forms into five major categories. Penetrating bud की पोजीशन और उसके डिग्री ऑफ प्रोटेक्शन कि वो कितना प्रोटेक्टेड है के आधार पर रॉन्कियर ने five major categories of life form दिए। पहला फेनरोफाइट्स, दूसरा केमीफाइट्स, तीसरा हेमिक्रिप्टोफाइट्स, चौथा क्रिप्टोफाइट्स एंड पांचवा थीरोफाइट्स। सबसे पहले फेनरोफाइट्स। फेनरोफाइट्स हम ऐसे प्लांट्स को कहते हैं जिनमें कि जैसा कि डायग्राम में भी दिखाई दे रहा है, जो पेनेटिंग बड्स हैं वो सॉइल लेवल से काफ़ी ऊंचाई पर पाई जाती हैं, bud much above the ground level. ये तीन प्रकार के हो सकते हैं, evergreen without bud scale, evergreen with bud scale and deciduous with bud scale. इन तीनों को फर्दर फिर चार टाइप में डिवाइड कर सकते हैं on the basis of their size. Nanophanerophytes जब ये दो मीटर से कम होंगे, माइक्रोफेनरोफाइट्स दो से आठ मीटर तक, मीजोफेनरोफाइट्स आठ से तीस मीटर और मैक्रोफेनरोफाइट्स तीस मीटर से ज़्यादा होने पर।
Chamaephytes, chamaephytes ऐसे प्लांट ग्रुप को हम कहते हैं जिनमें perennating bud close to the ground level में पाई जाती हैं। इन्हें चार टाइप में डिवाइड किया गया है। सफ्रूटिकोज, इनमें lower part of erect shoot में पेरनेटिंग बड पाई जाती है। पैसिव कैमीफाइट्स, इनमें इरेक्ट शूट झड़ जाते हैं और बड्स जो है हॉरिजॉन्टल स्टेम पर पाए जाते हैं। एक्टिव कैमीफाइट्स, इरेक्ट शूट नहीं पाया जाता और हॉरिजॉन्टल स्टेम में ही पेरनेटिंग बड पाई जाती है और ये हॉरिजॉन्टल स्टेम जो है अपनी पूरी लेंथ में रूट का फॉर्मेशन करती है। कुशन, इनमें जो सूट है वो रिड्यूस फॉर्म में होता है और लगभग ग्राउंड लेवल पर ही पेरनेटिंग बड का फॉर्मेशन होता है। हेमिक्रिप्टोफाइट्स, हेमिक्रिप्टोफाइट्स के केस में पेनेटिंग बड जो है वो ग्राउंड लेवल पर होती है या slightly below the ground level. ये तीन प्रकार के हो सकते हैं। प्रोटो हेमिक्रिप्टोफाइट्स, इनमें लोअर मोस्ट लीव जो है वो लेस डेवलप्ड होती हैं। फिर पार्शियल हेमिक्रिप्टोफाइट्स, जिनमें कि लोअर लीफ रोजेट मैनर में पाई जाती है। और तीसरा टाइप है रोजेट, जिनमें कि ओनली रोजेट लीव्स पाई जाती हैं और पेरनेटिंग बड्स तीनों ही केस में ग्राउंड लेवल में ही पाई जाती हैं या just below the ground level. Then cryptophytes, cryptophytes के केस में बड अंडरग्राउंड होती है या सबमर्ज होती है, वो डिपेंड करता है कि प्लांट टेरेस्ट्रियल है या एक्वेटिक। टेरेस्ट्रियल प्लांट के केस में बड्स, पेरनेटिंग बड जो है वो अंडरग्राउंड कहलाएंगी, जबकि एक्वेटिक प्लांट के केस में submerged. Divided into three types, इनको भी तीन प्रकार में डिवाइड किया गया है। पहला जियोफाइट्स, जिनमें कि पेनेटिंग बड अंडरग्राउंड होती हैं। दूसरा हेलोफाइट्स, इनमें aerial shoot above water and bud in the soil और वाटर, ये हेलोफाइट्स कहलाते हैं। तीसरा है हाइड्रोफाइट्स, जिनमें कि पेनेटिंग बड्स की पोजीशन अंडर वाटर होती है, पूरी तरह से पानी के अंदर। थीरोफाइट्स, थीरोफाइट्स उन एनुअल प्लांट्स को कहा जाता है जो अपनी पूरी लाइफ जो है या इनकी life cycle seed to seed complete होती है। These are known as therophytes.
ये था रॉन्कियर के अनुसार। इसके अलावा एक और साइंटिस्ट ब्राउन ब्लैंकेट ने लाइफ फॉर्म को टेन कैटेगरीज में डिवाइड किया है। इसे हम ये भी कह सकते हैं कि इन्होंने रॉन्कियर के लाइफ फॉर्म को ही मॉडिफाई किया है। इनके अनुसार वो दस कैटेगरी इस प्रकार है। पहला फाइटोप्लैंक्टन, ऐसे माइक्रोस्कोपिक प्लांट्स जो वाटर में पाए जाते हैं। फाइटोइडेफॉन, ऐसे माइक्रोस्कोपिक प्लांट जो सॉइल में पाए जाते हैं। एंडोफाइट्स जो दूसरे प्लांट के अंदर ग्रो करते हैं। एपिफाइट्स, ऐसे प्लांट जो दूसरे प्लांट के ऊपर ग्रो करते हैं। फेनेरोफाइट्स, कैमीफाइट्स, हेमिक्रिप्टोफाइट्स, थीरोफाइट्स, ये सभी वही कैटेगरी हैं जो ऑलरेडी रॉन्कियर ने इनको डिस्क्राइब किया है। जैसे फेनरोफाइट्स में much above the ground level, chamaephytes में close to the ground level, hemicryptophytes में just above the ground level और ऑन ग्राउंड लेवल, थीरोफाइट्स जो सीड टू सीड अपनी लाइफ साइकिल कंप्लीट करते हैं, जियोफाइट्स जिनमें कि अंडरग्राउंड पेनिट्रेटिंग बड का फॉर्मेशन होता है, एंड लास्ट हाइड्रोफाइट जिनमें पेनिट्रेटिंग बड की पोजीशन जल में होती है या अंडर वाटर होती है। Thank you.